नमस्कार, जय हिंद साथियों, मैं अभिषेक मिश्रा आज आप सभी लोगों का हमारे दृढ़ संकल्प यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। मैं आज आप सभी लोगों के लिए Class 7 की NCERT Bhugol के Chapter 8 के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को लेकर के आया हूं। आज के इस चैप्टर का नाम है मानव, मानव-पर्यावरण अन्योन्यक्रिया, जिसमें उष्ण कटिबंधीय एवं उपोष्ण प्रदेश इन, इनके संदर्भ में आपको क्वेश्चंस मिलते हैं। ठीक है, तो कल संडे है, कल कोई भी वीडियो नहीं आएगा, ना ही करंट अफेयर का आएगा और ना ही कोई चैप्टर का आएगा। तो जो लोग UPSC की तैयारी कर रहे हैं वो लोग हमारे पीछे के Videos को जरूर देख लें। UPSC या फिर किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि हम अभी तक क्लास 6 से लेकर के 8 तक की एनसीईआरटी के समरी ला चुके हैं और इसके साथ ही साथ क्लास 6 की जो एनसीईआरटी है जिसमें हिस्ट्री, ज्योग्राफी और साइंस आती है, इसके क्वेश्चंस आ चुके हैं और इसके साथ ही साथ Class 7 की एनसीईआरटी में हिस्ट्री के क्वेश्चंस आ चुके हैं और ज्योग्राफी के आज Chapter 8 का आ जाएगा। कल तो छोड़िएगा, मंडे को इसको समाप्त करके और ट्यूसडे से आपकी साइंस को शुरू कर दिया जाएगा। ठीक है, मंडे को आएगा 1 बजे चैप्टर 9 का वीडियो और शाम को 7 बजे चैप्टर 10 का वीडियो। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं इस चैप्टर को क्वेश्चन नंबर 1 से। तो पहला क्वेश्चन दिया जा रहा है कि अमेजन नदी बेसिन के संदर्भ में दिए गए निम्नलिखित कथनों में से कौन सा या फिर कौन से कथन सत्य हैं। पहला कथन दिया जा रहा है अमेजन नदी बेसिन भूमध्य रेखा के आसपास फैली है, जिस कारण यहाँ पूरे वर्ष गर्म एवं नम जलवायु रहती है। और दूसरा कथन दिया जा रहा है कि यहाँ का मौसम दिन एवं रात दोनों ही समय लगभग समान रूप से गर्म एवं आर्द्र रहता है। और तीसरा कथन दिया जा रहा है कि इस प्रदेश में लगभग प्रतिदिन वर्षा होती है, वह भी बिना किसी पूर्व चेतावनी के। तो इन तीनों कथनों में से कौन सा कथन सत्य है, अगर आपको पता है तो आंसर दीजिएगा कमेंट बॉक्स में। चलिए आप लोग आंसर देते रहिएगा, मैं इसका आंसर आपको बताता हूं। इसका आंसर होगा उपरोक्त तीनों कथन सत्य हैं। ठीक है, ये तीनों ही कथन सत्य हैं और इसको समझ लीजिएगा। जो अमेजन नदी है, अमेजन नदी का अपवाह क्षेत्र भूमध्य रेखा के आसपास फैला हुआ है। ये जो भूमध्य रेखा होती है, इनके बारे में मैंने आपको फुल डिटेल में बताया क्लास 6 की एनसीईआरटी में, अगर आपने नहीं पढ़ा है तो पढ़िएगा। ठीक है, चैनल पर Videos मिल जाएंगे। और इसके बाद में आगे दिया है कि यहाँ का मौसम दिन और रात इन दोनों ही समय में लगभग समान रूप से आर्द्र और गर्म रहता है। ठीक है, गर्म एवं आर्द्र रहता है तथा यहाँ पर अगर आप जाएंगे तो देखेंगे कि आपके शरीर में चिपचिपाहट ऐसी महसूस होती ही रहती है। ठीक है, और इस प्रदेश में लगभग जो वर्षा होती है, प्रतिदिन वर्षा होती है और वो भी बिना, बिना किसी चेतावनी के, मतलब बादल आएंगे बरस के चले जाएंगे और आपको चेतावनी भी नहीं मिल पाएगी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर 2 को। दूसरा प्रश्न आप सभी लोगों के सामने है और इसमें दिया जा रहा है कि ऑर्किड एवं ब्रोमिलाइट जैसे परजीवी पौधे मुख्यतः किस प्रकार के वन क्षेत्र में उगते हैं। ऑप्शन ए वर्षा वन, ये बिल्कुल इसका करेक्ट ऑप्शन है, अर्थात वर्षा वन में ये उगते हैं। अब इनके बारे में मैं फुल डिटेल लेकर के आया हूं, इसको समझिएगा।
तो वर्षा वन प्रदेशों में अत्यधिक वर्षा के कारण यहाँ की जो भूमि होती है सघन वन यहाँ पर उग जाते हैं, ठीक है, यहाँ की भूमि पर सघन वन उग जाते हैं। सघन वन किसे कहते हैं तो आप लोग जानते ही हैं, ठीक है। और ये इतने सघन होते हैं कि इनकी जो पत्तियां होती हैं, पत्तियां और शाखाएं ये सब मिलकर के एक छत सी बना लेती हैं, जिसके कारण से सूर्य का प्रकाश धरातल तक नहीं पहुंच पाता, अर्थात जमीन तक नहीं पहुंच पाता है। और इसी का यही कारण है कि यहाँ की भूमि जो है, ठीक है, यहाँ की भूमि प्रकाश रहित है और नमी युक्त रहती है। यहाँ पर केवल वनस्पति वही पन, वही वनस्पति पनप पाती है जिसमें बिना छाया के बढ़ने की क्षमता होती है, अर्थात बिना किसी धूप को लिए वो बढ़ सके, ठीक है, जिसमें छाया छाया के अंदर रहकर के बढ़ने की क्षमता होती है। मैं सॉरी, मैं यहाँ पर बिना छाया के कह गया था। ऐसी वनस्पति जो बिना धूप के बढ़ सके वही वनस्पति यहाँ पर उग पाती है। और परजीवी पौधों के रूप में यहाँ पर ऑर्किड ऑर्किड एवं ब्रोमिलाइड पौधे उगते हैं, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इसका एक और पॉइंट यहाँ पर दिया जा रहा है, ठीक है। तो ब्रोमिलाइड एक विशेष प्रकार का पौधा होता है और इस पौधे की एक खासियत होती है कि इसकी पत्ती, ये अपनी पत्तियों में जल को संचित कर लेता है, ठीक है, जल को संचित कर लेता है। और जो जल होता है इसमें मेढक जैसे जो प्राणी होते हैं वो इस जल के पॉकेट का उपयोग अपने अंडे देने के लिए करता है, ठीक है। तो आप समझिएगा कि पेड़ कितने महत्वपूर्ण होते हैं, ठीक है। जैसे कि एक मेढक भी पेड़ का उपयोग करता है अपने अंडे देने के लिए, समझिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर तीन को। तीसरा प्रश्न आप सभी लोगों के सामने है और इसमें दिया जा रहा है कि अमेजन नदी द्रोणी की वर्षा वन के, के संदर्भ में मलोका किसे निरूपित करता है। इसके लिए यहाँ पर चार ऑप्शन दिए जा रहे हैं और इसका ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट है। यहाँ के लोगों के द्वारा बनाए गए बनाए जाने वाले घरों को, अर्थात जो ये मलोका है, ठीक है, जो अमेजन नदी द्रोणी की वर्षा वन है, यहाँ पर मलोका किसे किसे कहा जाता है अगर पूछा जाए तो यहाँ के जो लोग हैं उनके द्वारा बनाए गए घरों को मलोका कहा जाता है, ठीक है। अब इनके विषय में मैं थोड़ी सी टिप्पणी लेकर के आया हूँ। अमेजन नदी द्रोणी में स्थित वर्षा वन के कुछ लोग मलोका कहे जाने वाले बड़े अपार्टमेंट जैसे घरों में रहते हैं जिनकी छत तीव्र ढलान वाली होती है, ठीक है। तो मलोका एक प्रकार का घर होता है जिसको मलोका कहा जाता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर चार को। क्वेश्चन नंबर चार पूछा जा रहा है कि भारत में निम्नलिखित में से कौन सी नदी या फिर नदियां नदियों के बेसिन में सुसु नामक डॉल्फिन पाई जाती है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसीलिए आपको मैंने कहा था कि चैप्टर में कहीं भी कुछ भी इंपॉर्टेंट मिल सकता है, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि सुसु नाम की डॉल्फिन कहाँ पाई जाती है। तो इसके लिए यहाँ पर चार ऑप्शन दिए जा रहे हैं। Option A Ganga, option B Brahmaputra, option C A व बी दोनों, ऑप्शन डी गोदावरी। तो इसका ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट होगा, अर्थात ब्रह्मा सॉरी गंगा और ब्रह्मपुत्र दोनों नदियों में सुसु नाम की डॉल्फिन पाई जाती है। अब ये कार्य क्या करती है, ठीक है। तो गंगा और ब्रह्मपुत्र नदी इन दोनों में लवणीय जल के इन दोनों नदी के लवणीय जल में एक प्रकार की डॉल्फिन पाई जाती है और इसे इसे, इसे स्थानीय भाषा में सुसु या फिर अंधी डॉल्फिन भी कहते हैं, ठीक है। क्या या फिर या तो सुसु और या तो अंधी डॉल्फिन कहा जाता है। अब सुसु की उपस्थिति से ये पता चलता है कि जल शुद्ध है, ठीक है, जल की शुद्धता का पता चलता है। और रासायनिक रसायन की अत्यधिक मात्रा वाले जो गैर उपचारित औद्योगिक एवं शहरी गंदगी होती है वो इनको नष्ट कर देती है, अर्थात ये गंदगी में नहीं रह सकती है। प्रदूषण इसके लिए खतरा है और जहां पर प्रदूषण नहीं होगा वहीं पर सुसु डॉल्फिन पाई जाती है और गंगा और ब्रह्मपुत्र नदी में पाई जाती है। अगर ये ज्यादा प्रदूषित होंगे तो ये नहीं पाई जाएगी, वहां पर ये मर जाएगी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर पांच को। आज पांच ही प्रश्न थे मेरे हिसाब से, ठीक है। तो पांचवा प्रश्न दिया जा रहा है कि कोलकाता निम्नलिखित में से किस नदी तट पर अवस्थित है। इसके लिए यहाँ पर चार ऑप्शन दिए जा रहे हैं और इसका ऑप्शन डी बिल्कुल करेक्ट होगा, अर्थात ये हुगली नदी के तट पर अवस्थित है, ठीक है। तो हमारे आज की इस पूरे चैप्टर में आप लोगों ने देखा कि किस प्रकार से मैंने चैप्टर को बताया और इस चैप्टर में हमको बहुत ही कम इंपॉर्टेंट टॉपिक्स मिले हैं, ठीक है, केवल पांच प्रश्न मिले हैं इसमें। और इसी प्रकार से चैप्टर सेवन को जो आप देखेंगे तो उसमें मैंने दस मिनट में पूरे चैप्टर को समझा दिया है और उसमें हमको लगभग दस से बारह पॉइंट चैप्टर दस से बारह क्वेश्चन मिल गए थे, लेकिन इसमें नहीं मिले हैं, ठीक है। तो जिन लोगों ने इन दोनों चैप्टर्स को नहीं देखा है वो लोग देखें और साथ ही साथ लाइक शेयर कमेंट करते रहें। और कल तो कोई वीडियो आएगा नहीं, तो जिन लोगों के पीछे के Videos छूट गए हैं, नहीं देख पाए हैं, वो लोग देख लें, ठीक है। और मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।